हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आशा करते हैं सब अच्छे ही होंगे। आज मैं आपको बताऊंगा quadratic equation को कैसे हम सोल्व करते हैं। चलो दोस्तों हम देखते हैं। जैसे कि quadratic equation का हमारे पास एक फॉर्मेट होता है जिसे हम बोलते हैं, एक quadratic equation होती है और एक होती है हमारे पास लीनियर इक्वेशन। quadratic equation का फॉर्मेट होता है जैसे a x square plus b x plus c, इसे हम बोलते हैं quadratic equation. ठीक है, ये quadratic equation होती है इस, और हमारे पास एक दूसरी होती है लीनियर इक्वेशन, उसका फॉर्मेट होता है a x plus b x plus c, ये होती है हमारे पास लीनियर इक्वेशन। quadratic equation में हम फैक्टर करते हैं और लीनियर इक्वेशन में हम ऐसे लीनियर इक्वेशन को सोल्व करते हैं। जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ, अगर हमने quadratic equation करनी हो ना तो उसके लिए हम फैक्टर करेंगे। हमने सबसे पहले ये याद रखना है, अगर हम quadratic equation करनी है ना तो हमने, मैं आपको बताऊंगा कैसे हम उसमें साइन मेथड से हम इजी ढंग से कर सकते हैं और कैसे उसको साइन देने हैं। जैसे कि अगर इक्वेशन में हमारे पास साइन होना प्लस प्लस, यहाँ पे मैं स्मॉलर साइन लिख लूँगा, यहाँ पे बिगर, ठीक है, बिगर, यहाँ पे स्मॉलर वाला। अगर हमारे पास इक्वेशन में प्लस प्लस हो तो हमने लिखना है माइनस माइनस, अगर माइनस प्लस हो तो हमने लिखना है प्लस प्लस, अगर प्लस माइनस हो तो हमने लिखना है प्लस माइनस, अगर हो माइनस माइनस तो हमने लिखना है माइनस प्लस। इसका यूज़ कैसे करते हैं वो मैं आपको क्वेश्चन सॉल्व करके बता देता हूँ। अगर जैसे कि कोई क्वेश्चन ले लेते हैं एक्स स्क्वायर प्लस बारह एक्स प्लस थर्टी सिक्स, और दूसरी ले लेते हैं सात बाई माइनस सिक्सटी। ठीक है, ये हमारा एक क्वेश्चन हो गया। हमने दोनों में इसमें रूट फाइंड आउट करने हैं। ये देख लो हमारे पास ये quadratic equation है, ये वाला फॉर्मेट है, ये क्वाड्रेटिक। अगर सिंपल आ जाए तो ऐसे वो लीनियर इक्वेशन होती है, उसमें हम फैक्टर नहीं निकालते, हम दूसरे तरीके से सोल्व करते हैं। मैं आपको बताऊंगा quadratic equation को कैसे सोल्व करते हैं। ये देखो, अब इसमें प्लस प्लस है ना यहाँ पे, प्लस प्लस है ना यहाँ पे, ये देखो प्लस प्लस इसमें है, तो हमने जो हमारे रूट आएंगे ना इसके, तो वो पता क्या आएंगे फैक्टर, वो माइनस माइनस में आएंगे। हमने ऐसे देख लेना है, वो माइनस माइनस में आएंगे तो हम लिखेंगे माइनस माइनस। और हम ये देख लेंगे quadratic equation में हम ऐसे करते हैं कि ये मतलब जो को फर्स्ट में कोफिशिएंट होता है ना इसके साथ, उसकी इसके साथ मल्टीप्लाई करते हैं, इसके साथ है नहीं तो मल्टीप्लाई नहीं होगी। और मतलब मल्टीप्लाई करके जो आएगा ना हमारे पास वो आना चाहिए, और प्लस करके जे वाला आना चाहिए। और हमने जे भी देख लेना है, अगर जो साइन जहाँ पे हो ना वही करके आएगा हमारा। और देख लेंगे यहाँ पे thirty six and thirty six कैसे आ सकता है हमारा, प्लस करके किसी दो नंबरों को हम देख लेंगे। हम हमें पता है कि अगर प्लस करके आना है तो हमने छः छः को प्लस किया ना तो हमारे पास ट्वेल्व भी आएगा और थर्टी सिक्स मल्टीप्लाई करने पर भी आएगा, और इसके फैक्टर जे बन जाएंगे, ठीक है ना। आपको ऐसे ही पता चल जाएगा, अगर छोटी हो, छोटी क्वेश्चन हो ना तो आपको ऐसे ही पता चल जाएगा। अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो तो आपको फिर भी पता चल जाएगा किस किस को मल्टीप्लाई करके कैसे हम प्लस करके या माइनस करके क्या नंबर आता है हमारे पास। और जे तो हमारे हो गए, जे हमारे एक्स के फैक्टर हो गए, ठीक है, एक्स के। और इसमें देख लो, ये हमने वाई वाली को सोल्व करना है, इसमें देख लो हमारे पास प्लस माइनस है ना, इसमें है प्लस माइनस, तो हमारे पास जो रूट आएगा ना इसके जो फैक्टर आएगा उसके साइन पता क्या हो गए, ये प्लस माइनस है ना, यहाँ पे भी प्लस माइनस है, तो उसके साइन हो गए प्लस माइनस, हमने यहाँ पे लिखा प्लस और माइनस, ठीक है। और हमने ये देखना है कि यहाँ पे अब माइनस का निशान है ना, तो हम माइनस करके ही हमारे पास सेवन आना चाहिए और मल्टीप्लाई करके हमारे पास सिक्सटी आना चाहिए, ठीक है। अब हम ऐसे कौन से दो नंबर है जिसे मल्टीप्लाई करके हमारे पास सिक्सटी आए और माइनस करके, यहाँ पे माइनस है ना, माइनस करके हमारे पास सेवन आए। तो ऐसे हमारे पास नंबर है, हम अगर वैसे करना हो तो हम ऐसे कर सकते हैं, अगर ऐसे करना, वैसे अगर हमने देखना हो तो हमें पता है कि अगर ट्वेल्व और फाइव को मल्टीप्लाई करेगा ना तो हमारे पास सिक्स मतलब सिक्सटी आएगा। और अगर अपन ट्वेल्व में से फाइव माइनस करूँगा तो हमारे पास सेवन आएगा। हम लिख लेंगे फाइव और सेवन, सॉरी ट्वेल्व, ठीक है। हमने ये वाले रूट देने हैं इसे, ये वाले दे दे दिए ना हमने प्लस और माइनस। ये देख लेना जो ये प्लस और माइनस हमने दे दिया। अब हमने कंपैरिजन करना है इसमें, ये देख लेंगे हमें। अगर हम इससे इसे कंपैरिजन में करेंगे ना तो हमारे पास पता कि ये वाई वाला है ना, ये बड़ा है, ठीक है। अगर इसे करेंगे तो हमारे पास हमें पता कि जे बड़ा है, ठीक है, क्योंकि जे सिक्स का माइनस का सिक्स है, जे ट्वेल्व है माइनस का जे बड़ा है। अगर ऐसे आ जाएगा ना, एक उसका बड़ा एक उसका बड़ा आ जाए, एक उसका छोटा एक उसका छोटा, तो हमारे पास आंसर आता है सी एंड डी। हमारे, मैं आपको कंपेयर करके बता देता हूँ। ये देखो माइनस सिक्स है ना, माइनस सिक्स और प्लस फाइव, इसमें प्लस फाइव बड़ा है। अगर हम इससे करूँगा माइनस सिक्स और प्लस माइनस ट्वेल्व, इससे जे बड़ा है, एक बार जे बड़ा आ गया, एक बार जे बड़ा आ गया, तो हमारा आंसर आएगा C and D can not be determine. इसमें हम बता नहीं सकते कि कौन सा आंसर है, कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है, ठीक है ना। हम कोई और क्वेश्चन देख लेते हैं, जैसे कि two x minus eleven x plus fifteen और two y minus eleven y plus fif fourteen. अब हम इसे सॉल्व करेंगे। हमारे पास साइन क्या आएंगे, और जहाँ पे कोफिशिएंट है ना, कोफिशिएंट जहाँ पे मल्टीपल, अगर सेम कोफिशिएंट है ना, अगर सेम कोफिशिएंट हो तो लास्ट में हम डिवाइड भी करते हैं, तो डिवाइड करने की ज़रूरत नहीं है। अगर अलग अलग कोफिशिएंट है या तो डिवाइड कर दो या तो मल्टीप्लाई कर दो। मैं आपको क्वेश्चन जब क्वेश्चन में आएगा ना मैं बताऊंगा कैसे हम करते हैं, ठीक है ना। हमने ऐसे करना है, पहले तो हम इसके देख लेंगे हमारे पास क्या आएंगे, फैक्टर क्या आएंगे। ये देख लो माइनस प्लस है ना, तो हम हम यहाँ पे देखेंगे माइनस प्लस कहाँ पे है। ये देखो माइनस प्लस है ना, हमारे पास जो फैक्टर आएगा ना उसके साइन होंगे प्लस प्लस, हम पहले लिख लेंगे प्लस प्लस, ठीक है। अब हम इन दोनों को हम मल्टीप्लाई करेंगे ना तो हमारे पास थर्टीन आएगा, ठीक है ना, थर्टीन आएगा। तो हम देखेंगे कि प्लस जहाँ पे प्लस है ना, प्लस करके हमारे पास अलेवन आना चाहिए और मल्टीप्लाई करके हमारे पास थर्टीन आना चाहिए। ऐसे कौन से दो नंबर है, अगर हम देखते हैं ना तो हमें पता है कि ऐसे अगर हमें निकालना है तो हम ऐसे निकालेंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे ना फिफ्टीन, ठीक है। हम इसे प्राइम नंबर में तोड़ने की कोशिश करेंगे ज़्यादातर, क्योंकि उससे काफ़ी इजी हो जाता है, ठीक है। फिफ्टीन, थ्री फाइव का फिफ्टीन, ठीक है ना। तो हम, हमें पता है कि ये हो गया हमारे पास सिक्स और फाइव। अगर हम दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा सिक्स, थर्टीन आ जाएगा और प्लस करने पर हमारे पास इलेवन आ जाएगा। तो हम यही लिखेंगे, हमारे जो छोटा वाला है वो यहाँ पे, जो बड़ा वाला है वो यहाँ पे, ठीक है। तो हम ये हमारे पास एक्स के फैक्टर आ गए, ठीक है ना, एक्स के फैक्टर आ गए। हम अब निकालेंगे वाई के। ये देखो वाई का निकालने के लिए इन दोनों को पहले तो कोफिशिएंट को इससे मल्टीप्लाई करेंगे। टू इंटू फोर्टीन हो गया, तो two into seven into fourteen हो गया, ठीक है, सॉरी टू हो गया और टू इन यहाँ पे हम कर लेंगे, इसको हम दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे फोर इंटू सेवन। अब हमारे पास देख लेंगे ना मल्टीप्लाई करके, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया हमने तो हमारे पास ट्वेंटी एट आ गया, ठीक है, ट्वेंटी एट आ गया। इन दोनों को मल्टीप्लाई करके मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास ट्वेंटी एट आएगा। अगर हम इन दोनों को प्लस करेंगे ना तो हमारे पास इलेवन आएगा। ये देखो प्लस का निशान है तो प्लस करना है। अगर हम यहाँ पे माइनस का निशान है ना तो हम माइनस करके देखेंगे कौन सा क्या आएगा, ठीक है, माइनस करके देखेंगे अगर यहाँ पे माइनस का निशान है। ये देखो दोनों को फोर इंटू सेवन किया हमारे पास ट्वेंटी एट आएगा, ठीक है, ट्वेंटी एट आएगा, ठीक है। अगर हम इसे प्लस करते हैं ना तो हमारे पास इलेवन आएगा, हम यहाँ पे लिख लेंगे फोर और सेवन। यहाँ पे माइनस प्लस है ना तो हमने साइन यहाँ पे देख के देने हैं, माइनस प्लस है ना, यहाँ पे माइनस प्लस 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 के साइन आएंगे हमारे पास, प्लस प्लस। अगर हम कंपेयर करते हैं पहले इसको इन दोनों से कंपेयर करेंगे हम, फिर इसको फिर इस दोनों से कंपेयर करेंगे। हाँ, अब देख लेंगे हम हमारे पास ऐसे, ये देखो फाइव है ना, फाइव को इससे किया मतलब फोर से किया तो ये फाइव बड़ा है। अगर फाइव को इससे किया तो ये देखो प्लस किया ना तो ये बड़ा है, और साइन उल्ट पुल्ट हो गया ना हमारे पास तो इसका भी आंसर आएगा कैन नॉट बी डिटरमाइंड. हम बता नहीं सकते कौन बड़ा है, आगे करने की ज़रूरत ही नहीं है। जब हमारे पास पता लग गया ना कि साइन ऑपोजिट आ गए तो आगे करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। जहाँ पे भी सी एंड डी आंसर आएगा। मैं आपको बता देता हूँ दूसरी जो लीनियर इक्वेशन है उसे कैसे सोल्व करते हैं। ये देखो उसमें ये साइन वगैरह देखने की ज़रूरत नहीं होती। मैं आपको बताता हूँ, जैसे कोई लीनियर इक्वेशन है ना, कोई देख लेते हैं, जैसे कि seven x minus three y minus thirteen, यहाँ पे ज़ीरो और फाइव एक्स plus four y minus fourteen, ठीक है। सबसे पहले हम ये देखो, ये लीनियर इक्वेशन का फॉर्मेट है ना, यहाँ पे ये देख लो, ये सेम ऐसे ही है, ये देखो ऐसे ही है, ठीक है। इसे हम बोलेंगे ए एक्स, इसे हम बोलेंगे बी एक्स माइनस या प्लस कुछ भी हो सकता है यहाँ पे, इसे बोलेंगे सी, ठीक है। अब हम इसे कैसे सोल्व करते हैं, इसे सोल्व करने के लिए हमें पहले तो हमने जो ये यहाँ पे है ना, इसको जो लास्ट में है ना, इसको हम इधर इधर ले जाएंगे, ठीक है ना। जैसे seven x minus three y, ये माइनस का ना उधर जाके प्लस का हो जाएगा, जहाँ पे आ गया थर्टीन। हम इसे लिखेंगे ऐसे five x plus four y, यहाँ पे माइनस है ना, यहाँ पे प्लस, उधर जाके प्लस हो जाएगा यहाँ पे। अब हमने ये देखना है कि इसमें से ऐसा कौन सा नंबर है जो हम इजी से मतलब मल्टीप्लाई करके काट सकते हैं। ये देखो हम सेवन को भी सेवन सेवन और फाइव को थर्टी फाइव बना के काट सकते हैं और थ्री और फोर को ट्वेल्व बना के काट सकते हैं। हम ट्वेल्व बना के काट लेते हैं। जैसे कि ऊपर वाली मतलब जो फर्स्ट वाली है उसको फोर से मल्टीप्लाई करेंगे पूरी क्वेश्चन को, जो नीचे वाली है इसको थ्री से करेंगे। हमने फोर से किया ऊपर, twenty eight x minus twelve y, इधर फिफ्टी टू आ गया हमारे पास। हम नीचे वाली को थ्री से करेंगे फिफ्टीन, यहाँ पे प्लस ट्वेल्व वाई और वन ट्वेंटी आ गया, ठीक है। अब हम देखेंगे इसको काटेंगे हम, अगर ऐसे ही कट गया तो काट लेंगे, अगर नहीं तो हम साइन चेंज कर देंगे, ठीक है। ये ऐसे ही कट रहा है क्योंकि यहाँ पे माइनस है, यहाँ पे प्लस है, इसको काट दिया, अब ये प्लस हो गए हमारे पास, इसका आ गया फोर्टी थ्री। अगर हम इसको दोनों को प्लस करते हैं ना तो हमारे पास फोर्टी थ्री एक्स आ गया, और इन दोनों को प्लस करते हैं वन सेवेंटी टू आ जाएगा हमारे पास। तो एक्स की वैल्यू हमारे पास इधर जाके जो डिवाइड होगा ना, तो एक्स की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी। देख लेंगे इसको, अगर हम फोर से करेंगे ना, फोर से चल जाएगा ये, फोर से सेवेंटी टू थ्री फोर से चला जाएगा, ठीक है। मतलब एक्स की वैल्यू फोर आ गई हमारे। अब इस एक्स की वैल्यू को ना हमने मतलब इस इक्वेशन में फिल कर देना है, ऊपर वाली किसी भी इक्वेशन में फिल कर देना है, ठीक है। या इसमें कर दो चाहे इसमें कर दो, एक ही बात है, ठीक है। इसमें किया फिल किया मतलब मल्टीप्लाई से पहले, ठीक है, मल्टीप्लाई करके नहीं, ऐसे ही पहले भी कर सकते हैं हम। जैसे कि इसमें किया, इसमें फोर रखा, यहाँ पे सेवन, सेवन के साथ सेवन एक्स लिख लेते हैं पहले। थ्री वाई इंटू थर्टीन, हमने यहाँ पे वाई की वैल्यू निकालनी है, क्या है, ठीक है। फोर है ना इसकी value, seven into four minus three y thirteen, ठीक है। ट्वेंटी एट, दोनों को मल्टीप्लाई किया, twenty eight minus three y thirteen. अब ये थ्री उधर ले जाएंगे और थर्टीन इधर आ जाएगा, थर्टीन इधर आएगा तो ये माइनस का हो जाएगा, ठीक है, थर्टीन ये थ्री वाई। अगर हम दोनों इसमें सब्ट्रैक्ट करते हैं तो हमारे पास फिफ्टीन और इधर थ्री वाई तो है। अब ये थ्री है ना नीचे डिवाइड हो जाएगा, ये वाई की वैल्यू हमारे पास अगर हम काटते हैं ना तो हमारे पास वाई की वैल्यू पाँच आ जाएगी। एक एक्स हमारे पास है, एक्स है फोर, वाई है फाइव, तो एक्स इसका अगर हम रिलेशन देखेंगे ना तो एक्स छोटा है वाई से, ये हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। अब मैंने आपको बता दी कि लीनियर इक्वेशन को कैसे सॉल्व करते हैं और quadratic equation को कैसे सॉल्व करते हैं। ये साइन है ना आपने याद रखने हैं, तो आप अगर आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी ना काफ़ी अच्छी तरह से, तो आप ना सीधे यहाँ पे अगर आपने देखा कि क्वेश्चन के अंदर सिर्फ प्लस प्लस है तो आप लिखो, अब वहाँ पे लिखोगे सीधा माइनस माइनस लिखोगे, जो उसके रूट बनेंगे आपको पता लग जाएगा कि प्लस करना है या माइनस करना। प्लस करके जैसे कोई ट्वेल्व है तो आपको पता है ट्वेल्व थ्री फोर का ट्वेल्व होता है, और अगर हम कोई प्लस हो तो वहाँ पे प्लस मतलब थ्री फोर को प्लस करेंगे तो सेवन होता है, तो आपको थ्री फोर लिखोगे सिर्फ, ठीक है ना। ऐसे आप काफ़ी इजी ढंग से सॉल्व कर सकते हो। मैं इसके और भी क्वेश्चन लेकर आऊँगा यहाँ पे, आपको अच्छी तरह से और भी काफ़ी अच्छी तरह से प्रैक्टिस करवाई जाएगी। Thank you दोस्तों।